हम सब ब्रह्मांट की अनन्त उर्जा को खुद में समेटी हुई सर्वशक्तिमां आत्मा हैं। हम सब में आत्म तत्व विद्धिमान है। हमारे पुर्खों ने ध्यान से सम्द रिष्टा बनकर पूरी मानवजादे के कल्यान का बिला उठाया है। आए आच्यार्य भगवन डॉक्टर शिमुनी महरास साहिब के सानदे में हम भी महान आत्म ध्यान अनुष्ठान का हिस्सा बने। जग खुमिया अथार जैसाना कोई। आणिषंत प्रमात्मा महामिदे क्षेत्र में विराजमान, जिनकी अनन्त-अनन्त किर्पा अंसा पर भर्ष्र रई उस प्रभू की अनन्त करुना, अनन्त मेत्री, अनन्त ज्यान को अनन्त-अनन्त नमन। प्रभू तिन्नानंग तारियानंग बुद्धानंग बुईयानंग मुद्धानंग मुद्धानंग मुएगानंग स्वन्नुनंग सवदर्सिन प्रभू स्वेम तिर चुके हैं औरों को तार हैं स्वेम बोधी को प्राप्थ हो गए हैं औरों को बोधी दे रहे हैं सरवग्य सरवदर्शी तीनों लोकों को एक साथ जानते और देखते हैं सब की मंगल की कामना करते हैं धर्म का उद्वोदन देते हैं उनकी समसर्ण में जाते ही किसी को सत्य का बूद हो जाता है किसी को केवल ग्यान हो जाता है साथ ना करते करते सिद्ध गती में चले जाते हैं उस प्रभू की अनंत करवना को अनंत अनंत नमा शाशन बदी भगवन महामीर जो सिद्ध बुद्ध और मुक्त हो गए है उनका धर्म शाशन पंचम कान में चल रहा है उनकी वानी, उनकी साधना उनका ग्यान, उनका तब स्वमकित प्राकरम की चर्चा आपके सामने चली हुई है स्वमकित के बोल भगवान महाविर से गंदर गौतम पूछते हैं और भगवान उसका उत्तर देते हैं पड़िपुच्छ नायनंग भंते जीवे किम जनए है भगवन प्रती प्रिछना शास्तर चर्चा से जीव को किस गुन की प्राप्टे होती है आप लोग शास्तर सुनने आए हैं भगवान महाविर की वानी की सुत्र की चर्चा होती है चर्चा होने के बाद शिश्य गुरु से प्रशन पूछता है प्रशन पूछने कुत हलवश बच्चे को दिखाई देता है ये कौन है ये कवा है ये काला काला है क्या करता है क्यों काय का है बच्चे का प्रशने कुत हलवश होता है क्योंकि बच्चा नया नया हो जनम लेता है वो जैसे जैसे देखता है बर्मान को तो प्रशन करता है वो बच्चे का शंशय उत्मन हुआ और शंशय को निवार्ण करने के लिए आप प्रशन पूछते हैं गुरु से और उनका उत्तर देते हैं आपके शंशय का निवार्ण हो जाता है आप सत्य के मारफ पर आगी दाद, तीसरा एक जग्यास है, मुमुक्षा, वो प्रशन पोछें, जिस से मेरा कल्या में, हजारों प्रशन है, प्रशन तो कुछ भी पोछ सकते हैं, भारत में क्या हो रहा है, जर्मनी में क्या हो रहा है, रश्या में क्या हो रहा है, बिश्बश आप सुन सकते हो, वो प्रशन नहीं, प्रशन पूछने से, शास्त्र की चर्चा करने से, आपके भीत्र एक जिग्यासा, एक ममुक्षा भाव पैदा होता है, और उससे आपको समधान मिलता है, अब यह प्रशन भाव सुन्दर है, कि प्रती पूछना, पूछना, शास्त्र च करने से, शूत्र और उसका अर्थ, दोनों की विशुद्धी करता है, एक सूत्र, मूर सूत्र, धर्म एक मंगल है, उतकरिष्ट है, धर्म कैसा मंगल, इसमें आइंसा, संय, मरतब है, और धर्म कौन कर सकता है, धर्म का महिता क्या है, देवा भी तंग नमंग संती, देवता भी नमसकार करते हैं, किसको, जिसका हिर्दे है, धर्म में रहता है, धर्म क्या है, धर्म मंगल सुरुप, मंगल क्या है, कल्यान सु होता है और धर्म कौन करता है आइंसा सही या मरतब तीन प्रकार का धर्म होता है उसका फल क्या होता है कि देवता भी नमसकार करते हैं नमसकार जिसका हिर्दिया धर्म में लगा रहता है जस धम्में से आमाने ऐसा नहीं धर्म वो धर्म आपकी हिर्दिया में आए आए आपक अंग अंग तक छरी वो धरम आपका कल्यान करते हैं ऐसा यह सूत्र है उसका अर्थ है दोनों है सूत्र अर्थ की चर्चा दोनों से आपके शिद्या में शुद्धी होती है कांक्शाम होनिय करम का विशेश रूप से नाश होता है कांक्शाम का मरत है दूसरे जो परदरशन माले हैं वो कसी परकार की आपको शंक का पैदा कर लेते हैं अकांक्शा उससे आपका मौनिय करम का एक भाग है जिससे संदे पैदा हो जाना पता नहीं यह मारक सही है महावीर का मारक सही है कि बुद्ध का सही है कि सिख धर्म बालों का सही है क्या सही है क्या सही है क्या गल पूछने से प्रती प्रचना का पहला अफ़ाल है कि संदे नहीं रहता आपकी जीवन में प्रशन हुआ आपके मन में कुछ संदे आया उसकी निवर्ती हो जाती है संदे क्या शंश आत्मा विनश्यती शंश जीवन में आ गया संदे आ गया शर्दा और संदे में अंतर है शर्दा है कि जो है सत्य है कुछ भी हो जाए मैं समर्पित रहूंगा शंशे डामा डोल्चित ये भी ठीक है वो भी ठीक है ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए ये करना चाहिए वो होना चाहिए पाम है पूर्व की और चल नहें ध्यान है पश्चम की और एक हाथ उत्त और एक हाथ दक्षन गर डामाडोल चित कमपाए मानुस्थिती पता ही नहीं भरोसा नहीं अपने पर वो शंशे होता है शंशय आत्मा विनिष्टिती, शंशय आत्मा नाश्च करण होता है, शंशय नहीं करना तुछ निष्ट हो जाता है, शंशय नाश्च हो जाता है परती प्रचना का दूसरा फाल है कांक्षा मौनिय का, कांक्षा मौनिय का मतलब स्वै दर्शन स्वै दर्शन का मतलब स्वै यानि आत्म दर्श्टी, आत्म दर्शन, आत्म रमन, आत्म चिंतन पर आपको प्रगाड विश्वास हो जाता है कांक्षा मुने पर दर्शन दूसरे दर्शन वाले क्या कहते हैं वो भी देखते हैं कोई लोग कहते हैं कि देखो जी दूसरे संटों गालियों में भी चलते हैं विदोश्यों में भी घूमते हैं हर जगा जाते हैं भग घटाने का धर्म है कि महावीर का धर्म आपको सिधाल्य तक ले जाएगा दूसरे धर्म वाले पुन्य कमा लेंगे पुन्य करके वो सौर्ग में चले जाओबे ये वापस आ जाओगे इतना दे को तपाओगे उतना आगे बढ़ जाओगे महावीर का धर्म असकती दे के प्रती जो असकती है मूठ इसलिए साधु को लंगे पाम चलना किश्व का लुंचन करना भिक्षा मांगना जो आपके घर में जया जो भी हम लेते हैं आपके घर जा करके वस्तर लेना हो पातर लेना हो कुछ भी लेना हो पुस्तक लेनी हो तो हम आपसे मांग करके लेते हैं कुछ भी एक सुई का धागा भी लेना हो तो आपसे मांग करके लेते हैं अपर वापस आपको देना होता है ये एक साधु जीवन की चर्या है, मर्यादा है और त्याग प्रधान विश्य है इसमें त्याग का अपना महत्व है तो ऐसे स्वै दर्शन जानी आतम दर्शन पर सरदा हो ना कांक्षा मुनिय का विनाश होता है पूछना आप अवश्य पूछे कोई भी आप जैसे प्रवचंच अल्ला है कोई भी संत आपकी पामने बोलता है आपके मन में जिग्यासा होती है ति छोटी सी नोट बुक अपने पास रखिए और लिख लीजी और लिखने के बाद आप प्रवचंच पूरा होने के बाद आप समय मांगी हम आपको उसका उत्तर देंगे जैसे शिवर चला है बहुत से प्रशन आती हैं लोगों के देते हैं यहां से उत्तर देते हैं यह पड़ी पूछना कोई भी आपको शंका हो जाती है तो आप प्रशन पूछ सकते हैं जिग्यासा जानने की इच्छा है क्या जानना क्या जानना दुनिया में जानो को हम मैं कौन हूं सबसे बड़ा प्रशन है को हम की साधना अपने को जाने बिना धर्म की शुरुवात ही नहीं होती, धर्म की शुरुवात को हम, मैं कौन हूँ, क्या मैं शरीर हूँ, मन हूँ, बुद्धी हूँ, क्या मैं माता हूँ, पिता हूँ, बेन, भाई, पती, पती, कितने समंध ये शरीर के बने, हम शरीर के समंधों में उलजाते हैं, 90-95% लोग अपने समंधों को सुलजाने में लगे रहते हैं परिवार का समंध, देश का समंध अलग अलग धर्म है राष्टर धरम अलग है गृस्त धरम अलग है परिवार का धरम अलग है हर प्रकार के अलग अलग धर्म है प्रंतु ये स्वै दर्शन अपने को जानना मैं हूं कौन भगवान की वानी जड़ और जीव का पेड़ जड़ जानी ये शरीर शरीर में पांचों इंद्रियां में आँख ना कान जिभा रसनें इस परशन इसका अपना धर्म है हर इंद्रियों का अपना धर्म है आँख देख सकती है सुन नहीं सकती कान सुन सकते हैं देख नहीं सकते नासी का सुगंद ले सकती है नासी का खाना नहीं खा सकती जिभा रस लेती है पर जिभा सुंगती है यही है जिभा रस लेती है काया सपर्श करती है तो हर इंद्रियों का अपना-पना सभाव है, हर व्यक्ति का अपना-पना सभाव है, वो धर्म है, पत्थु सहाव धमो, तो आपका अपना सभाव किया जीव यानि आत्मा, ये पांच उंद्रियों का सभाव हो गया, मन का सभाव है, चंचलता, मन कभी भूत में जाता है, कभ कभी ये करता है, कभी वो करता है, मन भचकता ही रहता है, एक शन में मन, अमेरिका, जपान, जर्मनी, सब जगा भूंके आ जाते हैं, जहां जहां की आपकी जातरा की है, ये मन का धर्म है, बुद्धी, निर्णय लेती है, तो अपना अपना धर्म है, और आत्मा का धर्म क्या अब मुख है आत्मा का धर्म आत्मा का धर्म है जानना और देखना जानो और देखो कोई प्रतिक्रिया करना ही नहीं शरीर का सभाव है किरिया प्रतिक्रिया मेरा तेरा उसने किया मैंने किया ऐसा करूँगा वैसा करूँगा यहां जाओंगा वहां जाओंगा ऐसा करूंगा यह अब शरीर है यह क्रिया प्रतिक्रिया करता है आत्मा केवल अपने सभाब में रहे यह आप अपने सभाब में हैं वत्थू सहाबो धमो वस्तू का सभाबो धर्म है आप अपने के सभाब में रहे जानों तो को हम जानना है तो सवहम को जानो कि मैं कौन हूँ प्रशन पैदा हुआ आपका मैं कौन हूँ कहां से आया हूँ जाओंगा कहां ये परवार जो मैंने बनाया है धन इकठा करता हूँ मैं किस के लिए करता हूँ क्या जो पुन्ने और पाफ से मैं धन की कमाई कर रहा हूँ क्या प्रिवारवाले साथ देंगे कभी पूछा है आपने तो धन कमा के लाते हो प्रिवारवालों से पुछते हो पत्नी से बेटे से कि मैंने जो धन कमाया है क्या धन में जो मुझे छल छदम से पैसा कमाया है क्या तुम साथ दोगे मुझे क्या इसका फल आपको भोगना पड़ेगा प्रिवार वाले क्या कहेंगे आपको पूछो उनसे क्या कहते हैं ये पूछना मैं कहां से आया हूँ मुरी जाना कहा है ये शरीर तो यहां रह जाएगा और जीव आत्मा निकल जाएगा तो कहां जाएगा जी फूछो जिद्यास साथ महुंक शाथा जान करेंगे थोड़ी देर के लिए आंके बंद मन वचन काया शांत शरीर शांत विचार शांत सृष्टी शांत वातावर निशांत हर दिशा हर किनारा शांत शांत सिर के सिरे से पांग के उठे तक अपने भीतर शुद चेतना का एहसास की जड़ जीव का भेद कर दे मैं जीवात्मा हो अनन्त सुख से संपन परिपूरन आत्मा हैं विचाराएं तो आने दें जाएं तो जाने दें तुम मात्र द्रश्टा अपने भीतर गहर मान और शांती का अनभव करें इसी में एक लंभगर अस्वांस लें अरिहंत परमात्मा के चर्णों में अनंत कृतकिता ग्यापत करें अन्भगर शांस अरिहंत परमात्मा के चर्णों में नमन और बंदन दोनों हाथों को आंखों पे ले जाएं हलका ससपरश धीर इसे आंखें खोल सकते हैं नमो अरिहंतानं नमो सिद्धानं नमो आईडियानं नमो अवज्जायानं नमो लोए सबसाहुनं धम्म मंगल मुकितं आइणसा संयमो तभो देवा वित्तंग नमंसंती जस धम्मे सियामन शिरी चत्तारी मंगलं आरहंता मंगलं सिद्धा मंगलं साहु मंगलं केवली पानतो धम्मों मंगलं चत्तारी लो गुत्तमा अरहंता लो गुत्तमा सिद्धा लो गुत्तमा साहु मंगलं केवली पानतो धम्मों मंगलं चत्तारी सरनम पवज्जामे अरहंते सरनम पवज्जामे सिद्धे सरनम पवज्जामे साहु सरनम पवज्जामे केवली पानतों धम्मं सरनम पवज्जामे चार शरन दुखहरन जगत में ओरना शरना जोई होगा जोई हम प्राणी करे आरादन उस्रका जर अमर पर हो उस्रका स्तवाई मंगर हो का प्रोग्रेम स्पॉंसर बाइ मोहित पॉल अड्वोकेट सुप्रीम कोट प्रीती जैन एक्जेक्टिव डिरेक्टर मान इल्यूमिनियम लिमिटेड 9810-841571 करे दो